नमस्कार दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट ने माइग्रेंट वर्कमैन का जो इशू है उसकी कॉग्निजेंस ली। उस पर काफ़ी सुनवाई हुई और काफ़ी एक्सचेंजेस हुए सरकार की तरफ से, और जो सरकार के अगेंस्ट थे उनके बीच में काफ़ी एक्सचेंजेस हुए। तो वो तो सारा पब्लिक डोमेन में, उसके बारे जो भी इंफॉर्मेशन चाहिए वो सबको न्यूज़ के द्वारा और दूसरी जो वेबसाइट्स हैं उसके द्वारा मिल जाएंगी। पर आज जो हमारा मुद्दा है वो ये है कि Migrant workers का जो इशू है अल्टीमेटली उसकी Responsibility किसकी है? क्या ये Responsibility सरकार की है या सरकार के अंदर जो लेबर डिपार्टमेंट है या लेबर मिनिस्ट्री है, क्या ये सिर्फ उसकी है? क्या ये Responsibility सुप्रीम कोर्ट की है? तो ये सारी तमाम ऐसे जो इश्यूज हैं आज हम वो डिस्कस करेंगे। चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज की डिस्कशन। तो दोस्तों, ये जो लॉकडाउन डिक्लेयर हुआ था, डिक्लेयर होने से लेकर के इसके इम्प्लीमेंटेशन तक केवल 4 घंटे का समय दिया गया था। अब क्या ये 4 घंटे जो थे ये उन तमाम वर्कर्स के लिए काफ़ी थे जो अपने घरों को छोड़कर काफ़ी दूर काम करने गए हैं? जो वर्कमैन राजस्थान छोड़कर केरल में काम करने गया है या उड़ीसा छोड़कर के दिल्ली आया हुआ है, ऐसे और काफ़ी राज्यों से जो दो लोग अपना घर छोड़ छोड़कर देश के मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ में जैसे कि दिल्ली, मुंबई काम करने गए हुए हैं, क्या ये 4 घंटे का वक्त by any stretch of imagination ऐसे वर्कर्स के लिए काफ़ी था? तो दोस्तों, ये वापस से हमें अपने सवाल पे ले आता है कि ये जो लेबर अपने घर जाने के लिए सड़कों पे निकले हुए हैं, इनकी Responsibility किस पर है? दोस्तों, हमारी जो कॉन्स्टिट्यूशन है, जो संविधान है, उसमें 3 लिस्ट्स हैं। एक है स्टेट लिस्ट, एक है यूनियन लिस्ट, एक है Concurrent List. जो यूनियन लिस्ट है उसके अंदर जो लॉज बनती है वो सिर्फ यूनियन बना सकती है। वैसे ही स्टेट लिस्ट की जो लॉज होती है वो सिर्फ जो राज्य है, जो स्टेट्स हैं, उस लिस्ट में जो सब्जेक्ट्स दिए हुए हैं उस पर सिर्फ राज्य या स्टेट अपने लॉज बना सकती है। और जो Concurrent List है उस पर दोनों यूनियन और स्टेट मिलकर के लॉ बना सकती है। तो जो लेबर है वो आता है Concurrent List के अंदर। Concurrent List के अंडर आता है, इसका मतलब कि दोनों यूनियन और जो स्टेट की सरकार है वो दोनों उस पर काम कर सकते हैं, उस पर कानून बना सकते हैं, जो भी रूल्स रेगुलेशंस, जो भी सेफगार्ड के मेजर्स करने हैं दोनों सरकारें कर सकती है, यूनियन की भी कर सकती है, स्टेट की भी कर सकती है। लेकिन दोस्तों, हैरानी की बात यह है कि यूनियन स्टेट को ब्लेम करती है और स्टेट्स भी आपस में एक दूसरे को ब्लेम कर रहे हैं। महाराष्ट्र ब्लेम करती है यूपी को, यूपी ब्लेम करता है राजस्थान को। ये ऐसी एक चीज चल रही है कि हर कोई कुछ करने की बजाय responsibility को एक दूसरे के ऊपर डाल रहा है। तो ऐसी एक सिचुएशन क्रिएट हो गई है जिसमें मारा जा रहा है कौन? जो माइग्रेंट वर्कर है, जो 45 डिग्री गर्मी में भी सड़कों पर अकेला चल रहा है अपनी फैमिली के साथ, उसके पास कोई सपोर्ट नहीं है। अब दोस्तों ये Migrant workers हैं, उनके लिए 1979 का एक लॉ है, उसका नाम है interstate migrant workers regulation act 1979। अब ये जो लॉ है ये इसमें काफ़ी अच्छे प्रोविजंस हैं जिसमें कि वर्कमैन का वेलफेयर हो सकता है, वर्कमैन की जो सेफगार्ड्स हैं उसके बारे में बात करती है। पर ये लॉ वर्कमैन को मालूम ही नहीं है इसके बारे, क्योंकि दोस्तों हमारे देश की जो लेबर लॉज हैं वो काफ़ी कॉम्प्लेक्स है, कॉम्प्लिकेटेड है, और वर्कमैन जो होता है उसको poor section of the society को बिलोंग करता है। वो एक टॉप क्वालिटी लॉयर को हो सकता है अफोर्ड ना कर पाए, जो उसको लीगल सर्विसेज चाहिए या जिस लेवल का लीगल एडवाइस चाहिए वो एक लेबर अफोर्ड नहीं कर सकता है। And more often than not वो जो वर्कमैन होता है, जो लेबर होता है, वो किसके अगेंस्ट पिटेड होता है? वो पिटेड होता है सरकार के अगेंस्ट या लेबर डिपार्टमेंट के अगेंस्ट, या जो उसका एम्प्लॉयर है जो कि कोई मल्टीनेशनल कंपनी होगी जो India के बेस्ट लॉयर्स को अफोर्ड कर सकती है। तो दोस्तों इसी वजह से लेबर के लिए लॉज हैं, उसके बावजूद लेबर उन लॉज के बारे जानती नहीं है और उनका जो फायदा है वो उठा नहीं सकती है। अब दोस्तों जब ये कोरोना वायरस स्टार्ट हुआ था तो India सबसे पहली कंट्री थी जिसने एयर इंडिया के प्लेन उड़ा करके जो बाहर भारतीय नागरिक फंसे हुए थे उनको फ्री ऑफ कॉस्ट अपने घर लाए थे, India लाए थे। बहुत अच्छा स्टेप था, ये एक ह्यूमैनिटेरियन एड का काम था, बहुत it's commendable कि India ने ऐसा करा और India की बहुत वाहवाही हुई। पर दोस्तों ये जो चीज़ फॉरेन सॉइल पे जो इंडियंस थे उनको प्लेन में लाने वाला काम फ्री ऑफ कॉस्ट जो हुआ था, why couldn't it be extended to migrant workers? Migrant workers से पैसे क्यों लिए जा रहे हैं? वो तो बिलोंग करते हैं सबसे lower state of the society का और उनके पास पैसे भी नहीं है। उसके बावजूद जो अभी हाल फिलहाल में श्रमिक ट्रेन चली हैं उसमें भी उनसे पैसे लिए जा रहे हैं। जो बेचारे वर्कर्स ट्रेन से आ रहे हैं उनकी कंडीशंस भी ठीक नहीं है ट्रेन की, उनको कहते हैं ठीक खाना नहीं मिल रहा है, उसमें ऐसी काफ़ी रिपोर्ट्स आई हैं। उसके अलावा ट्रेन चलती है तो उसको जाना होता है यूपी या बिहार, वो पहुंच जाती है उड़ीसा। ऐसी तमाम चीज़ें हो रही हैं जिससे कि जो अप्रोच है सरकार का, स्टेट का जो अप्रोच है, वो ऐसा लग रहा है कि वो Migrant workers पर एहसान कर रही है, जो कि गलत है। क्योंकि हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन के तहत जो हमारे स्टेट को रिकॉग्नाइज किया गया था, जो उसको मॉडल बनाया गया था स्टेट का, वो था Welfare State. Welfare State में स्टेट को अपने सिटीजन्स की जो बेसिक रिक्वायरमेंट्स है, कम से कम वो मिनिमम रिक्वायरमेंट्स का ख्याल रखना होता है। ऐसी ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस के टाइम पे ये जो गरीब लोग हैं इनको घर पहुंचाना स्टेट की नंबर 1 प्रायोरिटी होनी चाहिए। और ऐसे माहौल में उनको स्टेट के द्वारा पुलिस मार रही है। ऐसे वीडियोस हैं जिसमें उन्हें ब्रूटली मारा जा रहा है। उनके बच्चे जो हैं अपनी माँ की लाश के साइड में बैठ के, बच्चे को पता नहीं उसकी मदर की डेथ हो गई है। तो ऐसे काफ़ी वीडियोस हैं जो कि सर्कुलेट हो रही हैं, जिससे ये पता लगता है कि वर्कर्स के साथ जो हो रहा है, जिस तरीके से, जिस लेवल पर उनको हेल्प मिलनी चाहिए सरकार से, वो नहीं मिल रही है। अब दोस्तों एक और चीज़ है जो कि है PM cares fund. PM cares fund में पैसा जा रहा है सारे प्राइवेट इंडिविजुअल्स का, तो इसको ट्रांसपेरेंट तरीके से यूज़ करना चाहिए था। और ये जो Migrant workers का जो है प्रॉब्लम, इससे अच्छा PM cares fund का यूज़ हो ही नहीं सकता था। पर ये फंड कहाँ यूज़ हो रहा है किसी को पता नहीं है। इनफैक्ट CAG जो कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल है वो भी ऑडिट नहीं कर सकते। और दोस्तों ये जो Migrant workers को लाने का जो एक्सरसाइज है वो एक सिंपल एक्सरसाइज है, पॉइंट ए से पॉइंट बी तक कुछ लोगों को पहुंचाना है। स्टेट के पास सारे साधन हैं, उनके पास ट्रेन्स हैं, प्लेन्स हैं, बसेस हैं, गाड़ियां हैं, रोड उनकी है, सारी चीज़ें उनकी हैं। तो सरकारें क्या किसी को point A to point B आराम से नहीं पहुंचा सकती? तो दोस्तों ये क्लासिक केस था सुप्रीम कोर्ट की इंटरवेंशन के लिए। सुप्रीम कोर्ट है हमारे संविधान की कस्टोडियन, तो कोई भी ऐसी क्राइसिस आती है, ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस आती है, जो ह्यूमैनिटेरियन लॉ है India का, वो बेसिक लॉ जो है वो है Article 21 के अंदर, right to life and personal liberty. Supreme Court ने उसे बहुत ही खूबसूरत तरीके से over a period of time interpret करा है। एक इंटरप्रिटेशन सुप्रीम कोर्ट की ये है कि राइट टू लाइफ जो है, it does not mean right to live a life of an animal existence, animal existence वाली लाइफ नहीं। और दोस्तों ये जो Migrant workers को घर लाया जा रहा है, ये जो एक्सरसाइज है इसमें एनिमल एग्जिस्टेंस से कम कुछ नहीं हो रहा है। सरकार कह रही है कि वो सब कुछ कर रही है उनके Migrant workers को वापस घर ले जाने के लिए, पर it's not enough. अगर एक भी माइग्रेंट वर्कर, सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में भी कहा कि ये वन ऑफ इंसिडेंट है, वन ऑफ इंसिडेंट भी नहीं होना चाहिए, because at the end of the day what we are talking about is human lives. अगर एक माइग्रेंट वर्कर भी वापस आते वक्त उसकी डेथ हो जाती है तो दोस्तों वो एक डेथ है, उसकी फैमिली है, बच्चे हैं। तो गवर्नमेंट या सरकार ये नहीं कह सकती कि एक वन ऑफ इंसिडेंट है जहां पर कि उनको ठीक से घर वापस नहीं लाया गया। दोस्तों हम एक Welfare State में रहते हैं और Welfare State में ये सरकार की जिम्मेदारी बनती है कि अपने सिटीजन्स का जो बेसिक एमिनिटीज़ है, फैसिलिटीज़ है, वो प्रोवाइड करें। ऐसी ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस के टाइम पे सरकार को आगे आना चाहिए, बढ़ चढ़ के जो भी वेलफेयर एक्टिविटीज़ हैं वो करनी चाहिए एक सेंसिटिव माइंडसेट के साथ। सरकार हमें फैसिलिटीज़ देने की बजाय आम लोगों से ही पैसे मांग रही है। और दोस्तों, this goes against the fabric of a welfare state. और ऐसी परिस्थिति में सुप्रीम कोर्ट ने जो स्टेप इन किया है, that is the right step forward. दोस्तों, हमारी जो सुप्रीम कोर्ट है उसको कहीं कहीं तो कहा गया है कि वर्ल्ड की सबसे पावरफुल सुप्रीम कोर्ट है, क्योंकि ये एक ऐसी कोर्ट है जहां पर सरकार को भी वो क्वेश्चन कर सकती है और सरकार के ऊपर भी डायरेक्शंस इशू कर सकती है for them to be implemented. और दोस्तों, ये जो मेजेस्टी ऑफ कोर्ट है इसको मेंटेन रखना होगा, specially for situations like this. ये जो Migrant workers का इशू है, जहां पर सरकार जाने अनजाने ठीक तरीके से इस इशू को एड्रेस नहीं कर पा रही है, तो it is the role of the Supreme Court to step in and question the government, to monitor the activities, the safeguards that the government is taking up. दोस्तों, that brings us to the end of this discussion. अगर आपको ये डिस्कशन अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक करें और ऐसे ही हमारे लीगल डिस्कशंस के साथ जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। और अगर आप चाहते हैं कि हम किसी लीगल इशू या किसी लीगल टॉपिक पर डिस्कशन करें तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, हम पूरी कोशिश करेंगे उसे कवर करने के लिए। With that I take your leave friends. So until next time, goodbye guys, take care.